हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे स्पॉन्टेनिटी ऑफ प्रोसेस। Thermodynamics का चैप्टर है class 11th का। तो हम सबसे पहले समझते हैं Spontaneous क्या होता है। Spontaneous process वो प्रोसेसेस होते हैं और हम कह सकते हैं उन टाइप्स की रिएक्शंस होती हैं जिसमें कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाते, मतलब वो रिएक्शंस होती हैं जो अपने आप ही हो जाती हैं, जिसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, और अगर पड़ती भी है तो बस सिर्फ इग्निशन टेम्परेचर ही हमको देना पड़ता है और रिएक्शन पूरी तरीके से प्रोसीड हो जाती है। उस टाइप की रिएक्शंस को हम लोग Spontaneous reaction कहते हैं। Spontaneous reaction का दूसरा नाम होता है फीजिबल प्रोसेसेस और हम बोल सकते हैं प्रोबेबल प्रोसेसेस। तो प्रोबेबल प्रोसेसेस और Spontaneous process क्या होते हैं कि वो रिएक्शंस होते हैं जो अपने आप हो जाते हैं, वो कंडीशंस होती हैं जो अपने आप हो जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम, अ, शुगर को वाटर में मिला देते हैं, किसको, शुगर को इस तरीके से अगर हम एक कंटेनर है उसमें वाटर है, उसमें अगर हम शुगर को मिला देते हैं तो शुगर क्या होगी, अपने आप ही डिज़ोल्व हो जाएगी और उसमें घुल जाएगी। तो इसमें हमने कुछ भी ऐसा काम नहीं किया जो कि हमने एक्सटर्नल कुछ भी करना पड़ा हो। तो इस रिएक्शंस को हम बोलेंगे Spontaneous reaction, जो कि अपने आप हो जाए। दूसरा एग्जाम्पल हम ले, ले सकते हैं, जो वाटर होता है आप अपने आप एवापोरेट हो जाता है, जैसे पॉन्ड या रिवर का वाटर होता है वो अपने आप एवापोरेट हो जाता है। तो इसमें कोई भी ऐसा नहीं है कि एक्सटर्नल फोर्स हम लोग नहीं लगा रहे होते हैं या एक्सटर्नल कोई भी कंडीशन हम लोग उसमें यूज़ नहीं कर रहे होते हैं। तो इस टाइप की जो रिएक्शन होती हैं उन्हें बोलते हैं Spontaneous रिएक्शंस और कह सकते हैं Spontaneous process, जिसमें कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता है। अब दो तरीके की Spontaneous रिएक्शंस होती हैं, एक जो अपने आप हो जाती हैं, जैसे कि वाटर से अगर कोई भी वाटर है जो जब एवापोरेट होगा वो डायरेक्ट किसमें गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। वहीं कुछ ऐसी रिएक्शंस होती हैं जिसमें थोड़ा सा हमको पुश देना पड़ता है, जैसे कि हम कह सकते हैं जब हम, अ, एच टू का और ऑक्सीजन को क्या करेंगे, अ, रिएक्ट करवाएंगे तो एच टू ओ इलेक्ट्रिक स्पार्क करवाएंगे तो एच टू ओ बनेगा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, थोड़ा सा, अ, मतलब इलेक्ट्रिसिटी, अ, दी और उसके बाद रिएक्शन अपने आप होती जाएगी। तो इसको हम बोलते हैं क्या, अ, अ, Spontaneous प्रोसेसेस। तो दूसरी चीज़ समझते हैं, अगर हम बात करें जैसे, अ, कार्बन का, कार्बन और ऑक्सीजन का जब भी कॉम्बिनेशन होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। ऐ, ऐसा कब होता है, जब क्या होता है इग्निशन हो रहा होता है, तो हम कह सकते हैं जब कंबशन हो रहा होता है तो वहाँ पे हमें इग्निशन टेम्परेचर देना पड़ता है और रिएक्शन ऑटोमेटिक प्रोसीड हो जाती है। और कब तक जलती है, जब तक कि वो कोल अगर हमने लिया है तो वो कोल ख़त्म नहीं हो जाता है। दूसरी चीज़ समझते हैं, अब समझते हैं Non Spontaneous processes क्या होते हैं। Non Spontaneous process वो होते हैं जिसमें हमें खुद ही पार्टिसिपेट करना पड़ता है, मतलब कि हमें रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए कुछ ऐसी कंडीशंस बनाई, बनानी पड़ती हैं और कह सकते हैं एनर्जी को कंटिन्यूसली सप्लाई करना पड़ता है, तब उसको हम रिएक्शंस को बोलेंगे Non Spontaneous reaction. जैसे कि अगर हम बात करें Non Spontaneous reaction, जो फ्लो होता है हीट का, ऑलवेज क्या होगा, कोल्ड टू हॉट बॉडी होगा। दूसरी चीज़ हम कह सकते हैं mixing of sand in water. तो ये सारे Non Spontaneous process है जो इम्पॉसिबल होते हैं। जैसे दूसरी बात हम कह सकते हैं कि जब पानी बहता है झरना से नीचे की तरफ आता है, ना कि ऊपर की तरफ जाएगा। जो नीचे की तरफ आ रहा होता है वो ऑटोमेटिक आ रहा होता है, उसमें कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं। वो प्रोसेस जो होगा जब नीचे की ओर आएगा, जैसे ये इस तरीके से नीचे की ओर आएगा, तो ये प्रोसेस होगा आपका Spontaneous Process. अगर ऊपर की तरफ अगर हम पानी को ले जाएंगे तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा। तो इस केस को हम बोलेंगे non spontaneous process. I hope आप लोगों को spontaneous and non spontaneous reactions के बारे में डिटेल में समझ में आया होगा। तो अब दूसरी चीज़ समझते हैं, इन Spontaneous रिएक्शंस को करने के लिए ड्राइविंग फोर्स की ज़रूरत होती है। मतलब ड्राइविंग फोर्स क्या होती है, वो फोर्स जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, अ, Spontaneous Process को होने के लिए। मतलब वो फोर्सेस जो रिएक्शंस को प्रोसीड करते हैं, Spontaneous रिएक्शंस को लिए जाते हैं। तो ये लेक्चर थोड़ा लंबा हो जाएगा, हम लोग नेक्स्ट, अ, वीडियो में जो लेक्चर होगा हम लोगों का ड्राइविंग फोर्स होगा। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thank you.